वो चांदनी में नहाई हम सबको छोड़कर चली गई, एक अंधियारा सा हमारे बीच छोड़कर चली गई। क्या वजह है कि आज ABP News पर इस विशेष प्रसारण में हमारा ये सेट इस रोशनी से नहाया हुआ है? क्योंकि एक उम्मीद, एक आखिरी ख्वाहिश थी श्रीदेवी की कि जब वो इस दुनिया को छोड़ के जाएं तो आसपास सब कुछ सफेद हो, दूधिया हो। और क्या आप जानते हैं, उनके साथ काम करने वाले अमिताभ बच्चन, चार फिल्मों में काम करने वाले अमिताभ बच्चन अब तक खामोश हैं, अब तक उन्होंने कुछ नहीं कहा। वो इस कदर स्तब्ध हैं इस त्रासदी से, इस घटना से कि उन्होंने कुछ भी नहीं कहा है। बहरहाल इस बड़ी घटना की जो बड़ी बातें हैं, श्रीदेवी का पार्थिव शरीर आज दुबई से मुंबई लाया जाएगा। दुबई में शव सौंपने की प्रक्रिया पूरी ना हो पाने की वजह से पार्थिव शरीर लाने में देरी हो रही है। उद्योगपति और श्रीदेवी के मित्र रहे अनिल अंबानी का चार्टर्ड प्लेन दुबई में है और उसी से श्रीदेवी का पार्थिव शरीर जो है वो लाया जाएगा। तो मौत से आधा घंटे पहले तक होटल में अकेली थी श्रीदेवी। बोनी ने मुंबई से दुबई आकर श्रीदेवी को सरप्राइज किया था। शादी के बाद श्रीदेवी दुबई में थी और बोनी कपूर उनके पति जो हैं वो वापस मुंबई लौट आए थे। और खलीज टाइम्स कह रहा है कि श्रीदेवी बाथटब में बेसुध पड़ी हुई थी और तब, तब दरवाजे को तोड़कर बोनी उन तक पहुंचे थे। और इस वक्त की जो बड़ी खबर है वो ये कि मौत से आधा घंटा पहले श्रीदेवी अकेली थी। तस्वीर आप देख रहे हैं, शादी की है उनकी, उनकी आखिरी तस्वीरें, आखिरी वीडियो, मगर मौत से आधा घंटा पहले श्रीदेवी अकेली थी। शनिवार रात बोनी कपूर मुंबई से वापस जुमैरा एमिरेट्स स्टार्स होटल पहुंचे। मुंबई से वापस आए वो और उनका मकसद था श्रीदेवी को एक सरप्राइज डिनर देना। बोनी कपूर ने होटल के कमरे में श्रीदेवी से करीब पंद्रह मिनट तक बात की। बोनी कपूर ने श्रीदेवी से डिनर पर चलने के लिए कहा। श्रीदेवी तैयार होने के लिए वॉशरूम में गईं और पंद्रह मिनट तक बाहर ना निकलने की वजह से बोनी को वॉशरूम का दरवाजा खटखटाना पड़ा और उसके बाद धक्का देकर दरवाजा उन्होंने खोला और तब अपने सामने बाथ टब में पड़ी हुई बेसुध श्रीदेवी उन्हें दिखाई दी। बोनी कपूर ने श्रीदेवी को होश में लाने की कोशिश की, लेकिन श्रीदेवी नहीं उठ पाई और तब बोनी कपूर ने अपने दोस्त को फोन किया। न सिर्फ दोस्त को फोन किया बल्कि मदद के लिए उन्होंने पुलिस को भी फोन किया। और ABP News जो आपके सामने सवाल रख रहा है कि मौत से पहले क्या श्रीदेवी का बोनी कपूर से कोई झगड़ा हुआ था?
बोनी कपूर श्रीदेवी को अकेला छोड़ मुंबई आखिर क्यों लौट आए थे? क्योंकि न सिर्फ बोनी कपूर बल्कि संदीप मारवा, जिनकी बेटी की शादी थी, वो भी वापस आ गए थे। अचानक दुबई पहुंचकर बोनी ने श्रीदेवी को सरप्राइज दिया। आखिर वजह क्या थी? कमरे में बोनी श्रीदेवी में क्या बात हुई जिसके बाद श्रीदेवी का जो है वो निधन हो गया? और मामला जो है वो लगातार पेचीदा होता जा रहा है, क्योंकि टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर के मुताबिक इस बात की पुष्टि नहीं हुई है कि श्रीदेवी का, की मृत्यु जो है, उनका निधन जो है हार्ट हार्ट अटैक की वजह से हुई। यानी कि इस बात की पुष्टि नहीं हुई है कि श्रीदेवी की मौत हार्ट अटैक की वजह से हुई। आप जानते हैं कि बाथ टब में वो बेसुध मिली, तो सवाल ये कि क्या गिरने की वजह से, इंपैक्ट की वजह से उन्हें जो है चोट मिली आई। हम सीधे रुख करना चाहेंगे मेरे सहयोगी मृत्युंजय का, जो मेरे साथ जुड़ रहे हैं। मृत्युंजय, क्या जानकारी मिल पा रही है इस सिलसिले में?
अब सर, कहीं ना कहीं अब तक तो जो बात आ रही है कि दिल का दौरा पड़ने से श्रीदेवी की मौत हुई, लेकिन इसके पीछे जो घटनाएँ घटित हुई कई सवाल खड़े करती है। तेईस तारीख को मारवा परिवार, कपूर परिवार और तमाम सदस्य जो थे श्रीदेवी के परिवार के सदस्य हो, मारवा परिवार के सदस्य हो, ये सभी दुबई में शादी के लिए थे। शादी का कार्यक्रम संपन्न हुआ, कुछ लोग अपने जो शूटिंग शेड्यूल था उसके लिए लंदन चले गए, कुछ लोग भारत आ गए। भारत आने वालों में श्रीदेवी के पति बोनी कपूर भी थे, लेकिन फिर वो शनिवार शाम को वापस मुंबई से दुबई के लिए फ्लाई करते हैं, दुबई पहुंचते हैं और वहां पर श्रीदेवी से कुछ समय बातचीत करते हैं और डिनर पर, जो कि स्पेशल डिनर था, इसके लिए इनवाइट करते हैं। श्रीदेवी कहती है कि वो वक्त लेंगी तैयार होने के लिए और बाथरूम जाती हैं और वहाँ पर वो काफ़ी देर तक जब बाथरूम से आवाज़ नहीं आती, वो बाहर नहीं निकलती, तब दरवाज़ा खोलकर बोनी कपूर उन्हें देखते हैं कि वो बेसुध पड़ी हुई हैं, होश में नहीं है।
जी
वो सबसे पहले अपने दोस्त को सूचित करते हैं। आ, सवाल उठते हैं कि आखिरकार क्या कारण हुआ होगा कि ऐसी स्थिति आई।
जी
बोनी कपूर शादी की तुरंत बाद भारत आ गए, भारत से फिर वापस वो शनिवार को जाते हैं, फिर वहाँ पर वो श्रीदेवी से मिलते हैं और डिनर के लिए लेकर जाते हैं। तो क्या कोई विवाद था जिसको लेकर वो दोनों में बातचीत हुई थी?
जी मृत्युंजय,
तो तमाम चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं सवाल खड़े करती हैं।
ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मृत्युंजय, मेरे साथ आप लगातार बने रहिए। और हम आपको यह भी बता दें कि उनका पार्थिव शरीर को कल पहुंचना था, मगर देरी लगातार हो रही है। आज दोपहर बाद आने की संभावना है। उद्योगपति अनिल अंबानी, जो कि श्रीदेवी के मित्र थे, उनके ही चार्टर्ड प्लेन से श्रीदेवी का शव लाया जा रहा है। आखिर देरी क्यों हो रही है? यूएई के कानूनों के मुताबिक कई कामों की वजह से देरी हो रही है। श्रीदेवी के शव का पोस्टमार्टम हो चुका है, बावजूद इसके ऐसा क्यों? दुबई प्रशासन आज श्रीदेवी के शव की फोरेंसिक रिपोर्ट देगा, जिससे स्पष्ट होगा उनके मौत के कारणों पर एक तरह से कुछ रोशनी डाली जा सकेगी।
मुहैसना में श्रीदेवी के शव पर लेप लगाया जाएगा। इसमें 90 मिनट लगेंगे। दुबई पुलिस श्रीदेवी का डेथ सर्टिफिकेट जारी करेगा। दुबई में भारतीय दूतावास श्रीदेवी का पासपोर्ट कैंसिल करेगा क्योंकि श्रीदेवी अब उनका निधन हो गया है। इसके बाद दुबई में इमिग्रेशन विभाग कागजी कार्रवाई करेगा। शव परिवार को सौंपने के लिए सरकारी वकील की इजाजत ली जाएगी। और यही वजह है, देखिए तमाम चीजों की वजह से मामला जो है वो देरी की तरफ लगातार बढ़ रहा है। मेरे साथ इस वक्त विदेश मामलों के संवाददाता प्रणय उपाध्याय जो हैं वो टेलीफोन लाइन पर जुड़ रहे हैं। प्रणय, क्या जानकारी मिल रही है, कब तक उनका पार्थिव शरीर पहुंचेगा और क्या कोई पेचीदगियां हैं अभी भी?
देखिए अभिसार, सबसे बड़ी खबर तो ये कि दोपहर बाद ही श्रीदेवी का जो पार्थिव शरीर है वो भारत पहुंच पाएगा। दुबई से मुंबई उसे लाया जाएगा। जहां तक प्रक्रिया का सवाल है, प्रक्रिया इस चीज के लिए अटकी है कि दुबई पुलिस इस बारे में मैसेज इशू करे कि एक एनओसी का मैसेज इशू करना है उसे, और वो एनओसी का मैसेज तभी इशू, इशू किया जा सकता है जबकि फॉरेंसिक टेस्ट जो लैब टेस्ट है उसकी रिपोर्ट आ जाए जिसमें मृत्यु के कारणों के बारे में पता लग सके कि किस कारण से उनकी मृत्यु हुई, और उसके बाद ही मैसेज इशू किया जाएगा। उसके बाद भी जैसा प्रक्रिया आपने भी बताई कि पासपोर्ट कैंसिल किया जाना है, भारतीय जो यहाँ पे दूतावास है, वाणिज्य दूतावास दुबई का, वो भी इंतजार कर रहा है इस चीज का कि ये मैसेज क्लियर हो जाए और उसके बाद आगे की प्रक्रिया की जाएगी कि उनका पासपोर्ट कैंसिल किया जाएगा, जो ट्रेवल डॉक्यूमेंट जो मॉर्टल रिमेन्स के लिए होते हैं वो इशू किए जाएंगे और उसके बाद परिवार को इसकी इजाजत होगी कि वो अपने जो है उनका पार्थिव शरीर ले जा सके।
जी। जी प्रणय, बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रणय, हमारे संवाददाता जो कि इस मुद्दे पर लगातार निगाह रख रहे हैं।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।